ग्वालियर में विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र के गोविंदपुरी इलाके में स्थित बाल संप्रेषण गृह से शुक्रवार तड़के बाथरूम के रोशनदान की जाली हटाकर भागे पांच बाल अपराधियों में से देर शाम दो बाल अपराधी फिर से संप्रेषण गृह पहुंच गए, जबकि उनके तीन साथियों का फिलहाल कोई पता नहीं लगा है। पुलिस का कहना है कि जल्द ही उन्हें भी ढूंढ लिया जाएगा। गौरतलब है कि इन आरोपियों में एक हत्या का आरोपी है जो जनकगंज इलाके में हुई थी। इस बाल अपचारी को उसकी मां द्वारा संप्रेषण गृह लेकर आया गया। इस बाल आरोपी ने अपने पिता के साथ मिलकर अपने ही परिचित की धारदार हथियारों से हत्या कर दी थी और उसकी लाश के टुकड़े करके नाले में बहा दिए थे। यह जनकगंज थाना क्षेत्र की घटना थी। वहीं चोरी के आरोपी को मुरैना के बानमोर स्थित उसके घर से पकड़ा गया है। जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड की सिफारिश पर इन्हें नाबालिग होने के कारण बाल संप्रेषण गृह में रखा गया था, लेकिन इन शातिर दिमाग बाल अपचारियों ने बाथरूम के रोशनदान की खिड़की को तोड़ा और उसमें से फरार हो गए। अभी भी तीन बाल अधिकारी फरार हैं, जिनका फिलहाल पता नहीं चला है। उल्लेखनीय कि छह महीने पहले भी इस संप्रेषण गृह के चौकीदार और रसोइयों को बंधक बना मारपीट करके आधा दर्जन बाल अपराधी फरार हो गए थे। इसमें भी हत्या और लूट के आरोपी शामिल थे।
तो दो पाँच बालक वापस फरार हुए थे उसमें दो पकड़ा गया है। क्या मामला था थोड़ा सा?
हाँ आज प्रातः बाल संप्रेक्षण गृह थाटीपुर से पाँच बाल अपचारी बाथरूम का जब जो ऊपर वेंटिलेटर की जाली होती है उसको हटा के निकल गए थे। उन बाल अपचारियों की तलाश पुलिस के द्वारा परिजनों से संपर्क करके की गई थी। तो बामोर से एक बाल अपचारी को ला के वापस बाल संप्रेक्षण गृह में दाखिल कराया है। एक बाल अपचारी को उसके परिजन ही उसकी माँ वापस लेके आई है, ऐसा मुझे संप्रेक्षण गृह से पता चला है। बाल अपचारी की माँ सुबह संप्रेक्षण गृह पर मिल गई थी, जिससे पुलिस द्वारा समझाइश दी गई थी कि वो शीघ्र जहाँ भी बच्चा हो उसको लेके संप्रेक्षण में वापस दाखिल कराए। बाकी शेष तीन बाल अपचारी बचे हैं, जिनके परिजनों से लगातार संपर्क में हैं और वापस लाने का प्रयास किया जा रहा है।
सर किस केस में तो दोनों बालक थे?
ये जो आए हुए अपचार बाल अपचारी जो हैं, एक तो चोरी के प्रकरण में है और एक तीन सौ दो के प्रकरण में है।